सबसे पहले matter. अब matter क्या है, ठीक है, हमारे चारों तरफ के जो आसपास के पदार्थ हैं, ठीक है, वो matter हैं, ठीक है। एनीथिंग that occupy space, ठीक है, लेकिन matter वही होगा जो स्पेस ऑक्यूपाई करेगा, जिसमें मास होगा और जो ऑफर्स रेजिस्टेंस करेगा, मतलब रुकावट डालेगा, बाधा डालेगा, तो उसको कहते हैं matter, ठीक है। तो जिसका मास होगा है ना, और जो स्पेस ऑक्यूपाई करेगा, जिसका वॉल्यूम होगा, ठीक है, तो उसको क्या कहते हैं, matter कहते हैं। अब matter क्या करता है, स्पेस ऑक्यूपाई करता है, ठीक है, स्पेस ऑक्यूपाई करता है, और जिसका वेट होता है यानी मास होता है, ठीक है, और जो रेजिस्टेंस ऑफर करता है, तो matter कहलाता है, ठीक है। तो ये चीज़ समझ में आ गया होगा matter क्या है। अब जैसे हम एक एग्जांपल लेते हैं, जैसे बुक, ठीक है, तो बुक क्या है, matter है, ठीक है। क्योंकि जब matter को हम उठाएंगे तो कुछ ना कुछ उसका वेट होगा और स्पेस भी ऑक्यूपाई करेगा, कहीं पर रखा हुआ है तो जगह छेकेगा, स्थान छेकेगा, तो matter कहलाता है। तो बुक जो है हमारा matter है, ठीक है। और भी बहुत सारे ऐसी चीज़ें हैं जो matter हैं। अब इसमें जो है देखते हैं कि कौन matter नहीं है। जैसे लाइट, लाइट कोई matter नहीं है, ये स्पेस ऑक्यूपाई नहीं करता है, ठीक है। हीट नहीं है, साउंड नहीं है और इलेक्ट्रिसिटी भी नहीं है, ठीक है। तो इसका जो है कि अब ये क्यों नहीं है, तो इसका भी कारण है कि they do not have mass, इसके पास कोई मास नहीं है, और they do not occupy space, और ये स्पेस ऑक्यूपाई नहीं करते। तो इस तरह से जो है ये हो गया। अब जो है अब सबस्टांस क्या होते हैं, ठीक है, तो ये substance which has a specific composition and a specific properties, every pure element and pure compound is a substance. तो उसको सबस्टांस कहते हैं जिसका स्पेसिफिक कंपोजिशन होता है और स्पेसिफिक प्रॉपर्टी होता है प्रत्येक एलिमेंट का या प्रत्येक कंपाउंड का, तो उसको क्या कहते हैं, matter कहते हैं, ठीक है। अब वॉल्यूम क्या है, तो वॉल्यूम वो होता है जो amount of space occupied by a substance. अब किसी सबस्टांस के द्वारा जो स्पेस ऑक्यूपाई हुआ है, होने की जो मात्रा है, तो उसको जो है वॉल्यूम कहते हैं, ठीक है। तो ये चीज़ है इसमें। और अब आगे चलते हैं। अब matter को जो है हम लोग दो तरह से बांट करके पढ़ सकते हैं, एक प्योर सबस्टांस और एक मिक्सचर। अब प्योर सबस्टांस को भी दो भाग में बांट सकते हैं, एलिमेंट और कंपाउंड, ठीक है। और मिक्सचर को भी दो भाग में बांटते हैं, वो है हमारा होमोजीनियस और हेट्रोजीनियस, ठीक है। तो इस तरह से जो है matter का कॉन्सेप्ट है। और जो है एलिमेंट को भी हम लोग तीन एलिमेंट में क्या क्या होता है, मेटल होता है ना, नॉन मेटल होता है और मेटलॉइड होता है। तो एलिमेंट में ये तीनों चीज़ पढ़ना होता है, ठीक है, और मिक्सचर में ये दोनों पढ़ना होता है, ठीक है। तो इस तरह से जो है इसका एक कॉन्सेप्ट मैप बन जाता है, तो इसको आप ध्यान में रखना, ठीक है, ये बहुत ही ज़रूरी है, आप दिमाग में रखोगे तो आपको याद रहेगा। अब उसके बाद है कंपाउंड क्या होते हैं, तो compound a substance made up of two or more different chemical elementary combined in a fixed ratio, जैसे ये हो गया, ठीक है। तो ये जो है एक कंपाउंड है, ठीक है। और कंपाउंड वैसे होते हैं जो दो या दो से अधिक, ठीक है, या अलग केमिकल एलिमेंट्री से कंबाइन होते हैं, वो भी फिक्स रेशियो में। जैसे ये है तो ये क्या है, कंपाउंड है, ठीक है, क्योंकि ये फिक्स रेशियो में है, ठीक है। तो इस तरह से ये हो गया। अब एलिमेंट देखते हैं, तो एलिमेंट क्या है, element simplest form of pure substance, pure substance का सबसे सिंपलेस्ट फॉर्म होता है, ठीक है, तो एलिमेंट कहलाता है।
और that contains only one kind of particle, और उसमें जो है केवल एक ही पार्टिकल जो है कंटेन होते हैं, तो वो एलिमेंट कहलाते हैं, ठीक है। तो ये भी चीज़ जो है बहुत महत्वपूर्ण है। अब पार्टिकल्स को हम लोग दो तरह से बांट सकते हैं, एक एटम में और एक मॉलिक्यूल में। अब एटम क्या है, जैसे एक रहेगा, है ना, हाइड्रोजन हो गया, ऑक्सीजन, है ना, सी हो गया, तो ये हो गया एटम, ये कहलाएगा, ठीक है। लेकिन इसी को हम अगर H plus H कर दें तो ये दोनों क्या है, एटम है, तो दो एटम मिल करके मॉलिक्यूल बनाते हैं, तो H2 क्या हो गया, मॉलिक्यूल हो गया। तो इस तरह से जो है ये आप समझ सकते हो इसको। तो इसी यही चीज़ यहाँ पर नीचे लिखा हुआ है, है ना, ये एटम, ये एटम, दो एटम मिल करके मॉलिक्यूल, ठीक है। तो इस तरह से। उसके बाद फिजिकल नेचर देखते हैं matter का। तो matter is made up of particles, particle से मिल करके matter बने हुए होते हैं। अब इसका एक एग्जाम्पल लेते हैं, जैसे हमने एक लिया ये, और इसमें जो है 100 ml litre पानी है, ठीक है, और इसमें जो है ऐड कर दिए शुगर को, ठीक है। अब शुगर को ऐड कर दिए तो शुगर को ऐड करने के बाद इसमें ग्लास रड की सहायता से इसको क्या करेंगे, घोलेंगे, इसको घोलेंगे, ठीक है, मिलाएंगे। तो मिलाने के बाद आपको पता चलेगा कि जो शुगर के जो पार्टिकल थे वो गायब हो जाएंगे, ठीक है। और वह कहाँ चले गए, तो इसमें मिक्स हो गए, ठीक है। यानी इसका मतलब है कि matter क्या होता है, पार्टिकल से मिल करके बने हुए होते हैं, ठीक है। तो इस तरह से इसको आप समझ सकते हो। सेकेंड जो है इसका फिजिकल नेचर कि the particle of matter are too small to be imagined, मतलब matter के पार्टिकल इतने छोटे हैं कि हम लोग इमेजिन भी नहीं कर सकते, कल्पना भी नहीं कर सकते हैं। जैसे यहाँ पर हमने लिया, ठीक है, 100 ml water, ठीक है, और इसमें जो है पोटेशियम डाइक्रोमेट को हमने मिक्स किया, है ना, K2Cr2O7, ठीक है। तो हमने पोटेशियम डाइक्रोमेट को जो है हमने मिक्स किया, ठीक है। और मिक्स करने के बाद जो है इसको जो है मिक्स करने के बाद इसमें से 10 ml जो है और भी जो है इधर 3 बॉक्स और ले लेना है, ठीक है। और इसमें जो है 90 ml पहले से ही पानी रखना है, ठीक है, इसमें 90 ml तीनों में है, ठीक है। और इसमें से जो क्या है कि 10 ml इसमें से निकाल करके इस वाले में डाल देंगे, ठीक है। और इसको भी मिक्स करने के बाद फिर इसमें से भी 10 ml निकाल करके फिर इसमें डालना है। ऐसे इसी तरह से 4-5 बार आप करोगे तो सबसे अंतिम वाला जो रहेगा उसमें देखोगे तो कलर जो है थोड़ा कम दिखाई देगा। तो मतलब इसका मतलब ये हुआ कि matter का जो पार्टिकल है बहुत छोटे हैं, ठीक है, जिसका हम लोग कल्पना भी नहीं कर सकते हैं, ठीक है। तो इस तरह से जो है ये हो गया। थर्ड जो पॉइंट है कह रहा कि the particle of some matter are in constant motion, ठीक है, निरंतर गतिशील होते रहते हैं, ठीक है। अब नेक्स्ट पॉइंट है the particle of matter attract to each other, और एक दूसरे को क्या करते हैं, अट्रैक्ट भी करते हैं पार्टिकल, ठीक है। matter का जो पार्टिकल होते हैं वो एक दूसरे को अट्रैक्ट भी करते हैं, ठीक है। तो नेक्स्ट पॉइंट है कि the particle of matter have empty space between them. अब क्या होता है कि उनके बीच में, है ना, एम्प्टी स्पेस भी होता है। अगर एम्प्टी स्पेस नहीं होता तो अभी हमने जो एग्जाम्पल देखा था एडिंग शुगर का, तो उसमें जो शुगर का जो पार्टिकल था वो मिक्स नहीं होता, ठीक है, अगर स्पेस नहीं होता तो। इस तरह से ये उदाहरण से आप समझ सकते हो। तो ये कुछ पॉइंट है, ठीक है, फिजिकल नेचर है matter का, जिसको आपको ध्यान में रखना है। अब उसके बाद एक क्लासिफिकेशन ऑफ matter, matter का क्लासिफिकेशन, तो classification based on physical property matter, ठीक है।
अब स्टेट ऑफ matter, तो स्टेट तीन, सॉलिड, लिक्विड और गैस। सॉलिड क्या होते हैं? तो solid are substance whose volume and shape are definite. तो सॉलिड वैसे सबस्टांस होते हैं जिनका वॉल्यूम और शेप जो है डेफिनेट होता है, निश्चित होता है, ठीक है। जैसे हो गया आयरन है ना, ए पीस ऑफ वुड, तो ये सब क्या हो गए, सॉलिड हो गए। नेक्स्ट है लिक्विड। तो लिक्विड जो है, liquid are substance whose volume is definite. तो लिक्विड का जो वॉल्यूम होता है ना वो डेफिनेट होता है, लेकिन शेप जो होता है वो अनडेफिनेट होता है, ठीक है। तो ये लिक्विड होता है, जैसे मिल्क हो गया है ना, वाटर हो गया, तो इसका जो मिल्क जो है इसका वॉल्यूम शेप रहेगा। जैसे हमने एक बोतल में 1 लीटर दूध लिया, ठीक है, 1 लीटर मिल्क है, ठीक है, और इसका शेप ऐसा है, ठीक है, ग्लास के जैसा, और इसको जो है हम एक इस तरह के जो है इस वाले में इसको क्या किए, पलट दिए। मतलब यहाँ पर 1 लीटर जो मिल्क है, अब इसमें जब बदलेंगे तो यहाँ भी क्या रहेगा, 1 ही लीटर रहेगा, ठीक है। तो यहाँ भी क्या रहेगा, 1 ही लीटर इसमें भी रहेगा, लेकिन इसका शेप जो है, शेप क्या हो जाएगा, अनडेफिनेट हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पर इस तरह का शेप था और यहाँ पर इस तरह से हो गया। तो इसका क्या हुआ, इसका मतलब कि इसका जो शेप है वो अनडेफिनेट है, लेकिन इसका वॉल्यूम जो है वो डेफिनेट होगा, ठीक है। तो इस तरह से आप इसको समझ सकते हो। नेक्स्ट है गैस। अब gas are substance whose shape and volume both are undefinite, ठीक है, दोनों इसमें क्या होते हैं, अनडेफिनेट होते हैं। जैसे एयर है ना, ऑक्सीजन है, ठीक है, तो ये जो है ये हो गया, ठीक है। अब आगे जो है इसका जो है हम लोग देखते हैं कंपैरिजन तीनों का, ठीक है, कंपैरिजन तीनों का देखते हैं। तो इसमें जो है इसको बहुत ही अच्छे से समझना है, क्योंकि ये बहुत ही महत्वपूर्ण है। प्रॉपर्टी हम लोग देखते हैं और जो स्टेट ऑफ matter है सॉलिड, लिक्विड और गैस का, वो तीनों का हम लोग जो है इसमें देखने वाले हैं। तो पहला प्रॉपर्टी है IMS। IMS का मतलब हुआ इंटरमोलिकुलर स्पेस, ठीक है। तो इंटरमोलिकुलर स्पेस पहला प्रॉपर्टी। अब बताना है कि सॉलिड में कैसा होता है, तो सॉलिड में वेरी स्मॉल, लिक्विड में लार्जर होता है और गैस में लार्जेस्ट होता है, ठीक है। तो IMS जो होता है वो सॉलिड में वेरी स्मॉल होता है और लिक्विड में लार्जर होता है और गैस में लार्जेस्ट होता है। अब इंटरमोलिकुलर स्पेस क्या है, तो जैसे हमने ये दो सॉलिड लिया, ठीक है, एक ये है मॉलिक्यूल, सॉलिड के मॉलिक्यूल, तो ये जो आपस में सटे हुए हैं, ठीक है, लेकिन यहाँ पर समझाने के लिए मैंने इसको इतना दूर रखा है। अब इसके बीच का जो डिस्टेंस होगा, ठीक है, इसके बीच का जो डिस्टेंस होगा वो सॉलिड में बहुत कम होगा, ठीक है, वेरी स्मॉल, बहुत कम होगा, ठीक है। तो इसी को बोलते हैं IMS, ठीक है। तो ये सॉलिड में क्या होगा, वेरी स्मॉल। अब देखो लिक्विड को ले लो, जैसे वाटर, तो वाटर में इसका थोड़ा गैपिंग रहता है ज़्यादा। अब इसके बीच के जो डिस्टेंस रहेगा, ठीक है, इससे जो है ज़्यादा रहेगा, सॉलिड से क्या रहेगा, ज़्यादा रहेगा लिक्विड का, ठीक है, और लिक्विड से भी ज़्यादा गैस का रहेगा, ठीक है। यानी डिस्टेंस जो होगा, जैसे गैस है तो गैस का डिस्टेंस बहुत ज़्यादा होगा यहाँ से यहाँ तक, IMS जो होगा बहुत ज़्यादा होगा, ठीक है। तो इस तरह से ये है। तो पहला प्रॉपर्टी ये हुआ IMS, solid में वेरी स्मॉल, लिक्विड में लार्जर और गैस में लार्जेस्ट। अब है IMF, ठीक है। अब IMF, तो IMF solid में क्या होता है, बहुत स्ट्रॉन्ग होता है। IMF मतलब हुआ इंटरमोलिकुलर फोर्स, ठीक है। तो इंटरमोलिकुलर फोर्स जो सॉलिड में होते हैं ना बहुत स्ट्रॉन्ग होते हैं, वहीं पर लिक्विड में वीकर होते हैं और गैस में जो है निग्लिजिबल होते हैं, ठीक है। अब ये क्या है, तो जैसे हमने यहाँ पर सॉलिड लिया, ठीक है, अब ये सॉलिड जो है, अब इसके बीच का जो अट्रैक्शन ऑफ फोर्स है वो बहुत ज़्यादा होगा सॉलिड में, ठीक है, मतलब बहुत जो है ज़्यादा होंगे। वहीं पर अगर लिक्विड का ले लें तो लिक्विड में थोड़ा सा वीकर होता है और गैस में तो इतना होता है वीकर कि कह नहीं सकते, ठीक है। तो इस तरह से जो है इसका हो गया। अब थर्ड प्रॉपर्टी है डेंसिटी, ठीक है। डेंसिटी देखो सॉलिड में हाई होता है, ठीक है, और लिक्विड में लो होता है, और गैस का जो है कोई फिक्स नहीं है, ठीक है, कि डेंसिटी उसका कैसा होगा, ठीक है। तो ये चीज़ जो है ये पॉइंट याद रखने हैं। उसके बाद पोजीशन ऑफ the particle, ठीक है। अब पार्टिकल का पोजीशन सॉलिड में कैसा होगा तो फिक्स होगा। अब जैसे यहाँ पर ये हमने सॉलिड लिया, ठीक है, अब ये सॉलिड है, सॉलिड के मॉलिक्यूल है ये। अब ये सॉलिड के मॉलिक्यूल हैं तो ये आप अपना ही जगह पर जो है, अपना ही प्लेस पर ये क्या होंगे, वाइब्रेट हो सकते हैं, ठीक है, यानी ये फिक्स है अपना अपना प्लेस पर, ठीक है, अपना अपना जगह पर क्या है, फिक्स है। अब इसको जो है, अब ये ना तो इधर मूव करेगा, ठीक है, और ना ही ये इधर मूव कर सकता है सॉलिड में। हाँ, ये जो है ये अपना ही जगह पर मीन पोजीशन पर ये क्या कर सकता है, वाइब्रेट कर सकता है, लेकिन ये मूव नहीं कर सकता सॉलिड में, ठीक है। तो क्या होता है, ये फिक्स होता है इसका पोजीशन, ये पार्टिकल का जो है ये फिक्स है, इधर उधर ये नहीं हो सकता है, वाइब्रेट हो सकता है, ठीक है। तो ये चीज़ होता है पोजीशन ऑफ the particle, ठीक है। अब जो है इसमें लिक्विड में फिक्स नहीं होता है, ठीक है। अब ये कभी इधर भी मूव कर सकता है, कभी इधर भी मूव कर सकता है, ठीक है। और इसमें तो जो है ना वेरी हाई होता है, ठीक है। तो इस तरह से जो है इसका प्रॉपर्टी हो गया। अब पांचवा प्रॉपर्टी है energy of the particle. Solid में क्या होता है, लो होता है, लिक्विड में हाई होता है और गैस में वेरी हाई होता है। आप शेप और वॉल्यूम की बात करते हैं तो सॉलिड में जो शेप और वॉल्यूम होते हैं वो डेफिनेट होते हैं, ठीक है, दोनों शेप भी और वॉल्यूम भी डेफिनेट होते हैं। लेकिन लिक्विड में जो है shape not definite but volume has definite, ठीक है। जैसे मैंने 1 लीटर वाला बताया था, तो 1 लीटर जब मैंने वो बताया था तो उसका जो वॉल्यूम था वो क्या था, डेफिनेट, लेकिन उसका शेप जब क्या हो गया था, दूसरे बर्तन में जब रखा गया था तो उसी का बर्तन का आकार ले लिया था। तो मतलब है कि शेप जो है डेफिनेट नहीं होता है, जबकि वॉल्यूम जो है डेफिनेट होता है, ठीक है। अब वहीं पर गैस की बात करते हैं तो गैस में ना तो वॉल्यूम डेफिनेट होता है और ना ही शेप डेफिनेट होता है, दोनों में से कोई नहीं होता है गैस में, ठीक है। उसके बाद कंप्रेसिबिलिटी, ठीक है, सॉलिड में वेरी लो होता है, ठीक है। मतलब हम एक स्टोन लेंगे और एक स्टोन को क्या करेंगे, कस के पकड़ करके निचोड़ेंगे तो निचोड़ाएगा नहीं, ठीक है, तो बहुत कम रहेगा, ठीक है। कंप्रेसिबिलिटी सॉलिड में क्या होते हैं, बहुत कम होते हैं, जबकि लिक्विड में ज़्यादा होता है और गैस में तो और भी ज़्यादा होता है, हाईली कंप्रेसिबल होते हैं, ठीक है। तो ये जो है प्रॉपर्टी है और हमने कंपैरिजन इसको देख लिया, बहुत ही अच्छे से इसको समझ में आ गया होगा, ठीक है। अब जो है हम लोग आगे चलने का प्रयास करते हैं। अब देखते हैं inter convertibility of the state of matter. Inter convertibility मतलब हुआ कि एक matter से दूसरे, यानी एक स्टेट से दूसरे स्टेट में चले जाना, फिर दूसरे स्टेट में फिर वापस आ जाना, ठीक है। तो ये चीज़ जो है हम लोग इसमें देखने वाले हैं। तो यहाँ पर कि all the three state of matter are inter convertible, ठीक है। जितने भी तीन स्टेट जो है, ठीक है, matter के, वो क्या होते हैं, इंटर कन्वर्टिबल होते हैं, ठीक है। अब ये क्या कर रहा है, इसका मतलब है कि matter can be change one state to another, ठीक है। अब इसको और एग्जाम्पल से जो है अच्छे से समझ में आएगा।
तो matter जो होते हैं वो एक स्टेट से दूसरे स्टेट में क्या हो सकते हैं, चेंज हो जाते हैं, ठीक है। अब इसको समझते हैं थोड़ा डायग्राम से और इसको एग्जाम्पल से भी समझते हैं। जैसे हमने यहाँ पर सॉलिड लिया, ठीक है। अब हमने क्या किया सॉलिड को, अब सॉलिड मतलब आइस हमने लिया, ठीक है। सॉलिड की जगह पर हमने आइस लिया, ठीक है। तो आइस को हमने ये जो है बॉक्स में पहले इसको समझ लेते हैं ना, ये वाला को, इस वाले को पहले समझते हैं। तो सॉलिड हमने लिया, सॉलिड को हमने हीट किया, सपोज आइस, ठीक है। तो आइस को हमने जो है हीट किया, तो हीट किया तो किस में हो जाता है, वाटर, ठीक है। अब ये वाटर जो है, वाटर कौन सा स्टेट है, तो लिक्विड स्टेट है, ठीक है। अब फिर हम लोग जो है वाटर को फिर हीट करेंगे, ठीक है। जब फिर इसको हीट करेंगे तो क्या बनेगा, उसका वेपर बन के उड़ेगा, ठीक है। तो गैस में फॉर्म हो जाएंगे, ठीक है। गैस स्टेट में क्या हो जाएंगे, चेंज हो जाएंगे, ठीक है। अब जो है गैस स्टेट से फिर जो हमने है उसको कूल किया, ठीक है। अब कूल करेंगे तो वापस से लिक्विड में आएगा, ठीक है। इसको क्या किया, कूल किया, तो कूल करने से लिक्विड में वापस आएगा और अगेन लिक्विड को फिर से कूल किए तो वो क्या में हो जाएगा, सॉलिड में हो जाएगा। तो इस तरह से जो है ये हो गया इंटर कन्वर्टिबिलिटी, ठीक है। अब इसको थोड़ा डायग्राम से और एक एग्जाम्पल से समझते हैं, ठीक है। तो ये चीज़ यहाँ पर है, ठीक है। अब हमने जो है एक अथी में लिया आइस, ठीक है। अब इसमें आइस लिया है, ठीक है, और आइस लिया है, अब इसको हमने हीट किया, ठीक है। अब इसको जो है हमने हीट किया, तो हीट किया तो क्या होगा, ये वाटर में हो जाएंगे, ठीक है। तो ये क्या हो जाएंगे, वाटर बनेंगे। तो वाटर कौन सा फॉर्म है, लिक्विड है, ठीक है। तो ये लिक्विड में हो गए। अब लिक्विड यानी वाटर को फिर से गर्म किए तो क्या होता है, वेपर बन करके उड़ता है, यानी गैस स्टेट में कह सकते हैं इसको, गैस में ये हो जाते हैं। तो अब ये चीज़ हो गया। अब इसको हीट किया आइस को तो वाटर में हुआ, वाटर से अगेन गैस हो गया, ठीक है। अब गैस से फिर से अब इसको कूल करना है। अब इसको जब कूल करेंगे तो क्या होगा, वापस से लिक्विड बनेगा, ठीक है। और लिक्विड बनेगा, अब फिर इसको भी कूल करेंगे तो वापस से क्या आ जाएगा, आइस में कन्वर्ट हो जाएगा। तो इस तरह से जो है इसको समझना है। I hope ये समझ में आया होगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।